तो क्या हाल चाल लॉन्डो, I hope सब बढ़िया होंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, ऑल नोटिफिकेशन पे करके। तो बिना किसी तरीके जल्दी से वीडियो को
तो चलिए शुरू करते हैं।
तो जैसा कि तुम सबको ये पता ही होगा कि 420 gaming और GTX Preet ने क्या कमेंट किया था और किस चीज़ को लेकर किया था, उसी एक कमेंट की वजह से बहुत लोग भड़क गए थे और उन दोनों को बहुत हेट भी मिला। वो बात अलग है कि अब उन दोनों ने माफ़ी मांग ली है, मगर इसी चीज़ पे रिएक्ट करते हुए mortal ने कुछ ये कहा और तुम लोग वो क्लिप देख सकते हो। mortal भी काफ़ी गुस्सा हो गया था इस चीज़ को लेकर। तो तुम लोग वो क्लिप देखो, mortal ने क्या कहा।
Okay, I got to know what the super chat was. Uh, it's regarding opinion on GTX Preet and 420. First of all, मेरा ओपिनियन सिर्फ उनके लिए नहीं है, it's about everyone who is watching और जो भी ये देखेगा। ये it's simple भाई, ये एक चीज़, एक कॉन्सेप्ट दिमाग में रख लो, ह्यूमैनिटी अबव एवरीथिंग। थोड़ा सा ऑब्वियस सी बात है कि ज्योग्राफी तो पहली बात तो पता होनी चाहिए हमारे इंडिया की, ऑब्वियस सी बात है वो चीज़। Apart from that, any sort of racism is racism is not acceptable at all, बिल्कुल भी। मतलब आई आई पर्सनली फील, मैं तो भाई I don't look at all these things. मेरा सिम, एक सिंपल सा रूल है भाई, humanity above everything, that's it, that's it. क्यों प्रजीत भाई, हम तो ऐसा देखते हैं फ्यूचर में अगर हम लोग को कहीं और कोलोनाइज करना पड़ा तो वहाँ पे थोड़ी ना हम लोग रेस शुरुआत करेंगे कोई। I mean humanity should should be the race, nothing else, है कि नहीं? इफ हम किसी और प्लानट को कोलोनाइज कभी करेंगे, कोलोनाइज सॉरी, तो वहाँ पे पीस होना चाहिए, वहाँ पे रेसिज्म नहीं होना चाहिए। Everyone should be one. तो इंडिया में ही वो चेंज क्यों ना लाना चाहिए वर्ल्ड में, करंट हमारे वर्ल्ड में।
तो mortal ने बिल्कुल ये सही कहा है कि ये जो रेसिज्म है ना, ये पूरे वर्ल्ड में बंद होना चाहिए, खास करके लुक्स को लेकर। जो लोग भी लुक्स को लेकर रेसिज्म कमेंट करते हैं या फिर उल्टा सीधा कमेंट करते हैं उनको सुधर जाना चाहिए। खास करके हमारे जैसे ये जो अभी दो स्ट्रीमर्स थे इनको थोड़ा सुधर जाना चाहिए। जो अभी गलती की है इन्होंने, उससे इनको थोड़ी सीख लेनी चाहिए, ना कि दूसरों को ऐसे रेसिज्म कॉमेंट करने चाहिए कि दूसरों को हर्ट फील हो।
ठीक है।
तो इसी मैटर के ऊपर स्नैक्स गेमिंग जो है सब कुछ क्लैरिफाई करता है। तुम लोग वो छोटी सी क्लिप देख सकते हो स्नैक्स गेमिंग ने क्या क्या कहा है उस वीडियो में।
लिखना था भाई, वो एमएलए का सीन बड़ा हो गया। अरे भाई मैं क्या बोलूं भाई, मैच्योरिटी नहीं है यार, मैच्योरिटी नहीं है ब्रो। कम्युनिटी के इन्फ्लुएंसर्स में मैच्योरिटी नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है। मैं तुमको बताता हूँ गाइज, मेरी तरफ से जितने भी यंगस्टर्स हैं, जो, जो लोग देख रहे हैं, जो पबजी में आगे बढ़ना, bgmi में आगे बढ़ना चाह रहे, यूट्यूबर बनना चाह रहे, इन्फ्लुएंसर बनना चाह रहे, स्ट्रीम करना चाह रहे, कंटेंट शेयर करना चाह रहे, मेरे वैसा एग्जाम्पल, मेरे ऐसा यूट्यूब ग्रो करना चाह रहे, एक चीज बताऊं आप लोगों को, जब आपके नंबर्स बढ़ते हैं ना, जब आप माइलस्टोन रीच करते हो ना, ten thousand, fifty thousand, one lakh, two lakh, three lakh, one million, two million, three, जो भी आप नंबर्स बढ़ रहे हो ना, ये आपकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है। क्या है ये, ये नंबर्स आपके फैंस नहीं है, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
तो रेस्पॉन्सिबिलिटी रेस्पॉन्सिबिलिटी को कैसे हैंडल करने के लिए आपको मेच्योर होना पड़ेगा। और मेच्योरिटी एज के हिसाब से नहीं आती कि ये बंदा इतने एज का है तो इसके ज़्यादा मेच्योरिटी रहती, नहीं रहती, ऐसा सिस्टम नहीं रहता। मेच्योरिटी रेस्पॉन्सिबिलिटी पे आती है। जब इंसान पे रेस्पॉन्सिबिलिटी आती है ना, तब वो बंदा मेच्योर वे में काम करता है, बोलता है, रिएक्ट करता है। तो आप लोग जितने भी चैट में हो ना, जितने भी लोग हो, मैं आप लोगों से एक ही चीज बोलना चाहूंगा, अगर नंबर दस हजार हो, हजार हो, एक लाख हो, एक मिलियन हो, मैटर नहीं करता। वो आप पे एक रेस्पॉन्सिबिलिटी है, वो आपकी एक फैमिली, जो बोलोगे आप, मतलब आपके फैंस हैं, जो बोलोगे उन पे इन्फ्लुएंस करेगा। आप जो भी बोलोगे वो उन पे इन्फ्लुएंस करेगा। तो जो भी बोलते हो चार बार दिमाग में सोच के बोलो। नॉलेज है उस टॉपिक पे तो बात करो, नॉलेज नहीं उस टॉपिक पे मत करो, कोई मजाक नहीं उड़ाएगा आपका। समझ रहे हो क्या बोल रहा हूं? लोग मेरे, मेरे को जितने लोग दिखते हैं ना मेरे डीएम्स में, मैंने इससे भी गंदे गंदे डीएम्स आते हैं यार मेरे को भी, समझ जाता हूं मैं भी। सिंपल सी बात है ब्रो, मैच्योरिटी नंबर के हिसाब से नहीं आती, एज नंबर के हिसाब से मैच्योरिटी नहीं आती ब्रो। ये गलत फहमी है आपकी कि अठारह साल का होगा तो उसमें मैच्योरिटी, सोलह साल के उसमें मैच्योरिटी नहीं रही। रेस्पॉन्सिबिलिटी पे मैच्योरिटी आती है।
तो I hope so ये जो दो स्ट्रीमर्स हैं इनको अपनी गलती का एहसास हो गया है और उस गलती से इनको कुछ सीखने को भी मिला है। अगर सोशल मीडिया पे पहचान मिली है, फेम मिला है, सब कुछ मिला है, तो उसको सही जगह पे सही टाइम पे किसी जगह पे काम पे लाओ कि दूसरे की हेल्प हो सके, ना कि ऐसे उल्टे सीधे कमेंट करने के लिए। तो मुझे तो नहीं लगता आपसे ऐसा कुछ करेंगे, क्योंकि यार गलती से ही किसी को सीख मिलती है। और जितनी भी अरुणाचल प्रदेश वाले मेरे भाई बहन हैं इनको यार माफ़ कर देना, क्योंकि यार ये तो इमेच्योर है, तुम लोग तो नहीं हो। बाकी भगवान इन जैसे यूट्यूबर्स को थोड़ी और सद्बुद्धि दे।
ठीक है, हाँ हाँ हाँ।
तो गोल्डी भाई भी इसी मैटर के ऊपर अपना ओपिनियन रखते हैं और उन दोनों स्ट्रीमर्स के ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं और ये बोलते हैं अपने वीडियो में, तुम लोग वो क्लिप देख सकते हो।
बस मुझे अनएक्सपेक्टेड था this coming out from them. मैं साफ दोबारा से बोल रहा हूँ, इसके बाद मैं इस बारे में नहीं बात करूँगा। मुझे बिल्कुल एक्सपेक्टेड नहीं था किसी भी हाल में ये होगा। And, uh, myself I am highly disappointed दोनों के वर्ड्स से। I know I myself have been you know a part of my lot of you know mother side lives in Guwahati, Assam area, and I know what people go through there when they are in India, in Delhi, and उनको ये इंडियन से अलग करना नॉर्थ ईस्टर्न्स को, and, uh, using such words, is highly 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 unacceptable because democracy के हिसाब से भी और एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग के हिसाब से भी nobody's got the right to speak anything who's an Indian about somebody who's an Indian. I don't fucking care whether he's from Mumbai, he's from Delhi, he's from Jammu Kashmir, he's from Tamil Nadu, he's from Northeast. I just care this entire country is about India. और किसी को चाइनीज़ बोलना, किसी को चाइना से रेफ़र करना, it is, uh, it is highly highly disappointing के साथ साथ मैं बोलूँगा level of thought process is very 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 low कि people can you know, uh, I mean like मुझे नहीं समझ में आता कि does this sound cool to you know. मेरे बहुत सारे नॉर्थ ईस्टर्न फ्रेंड्स हैं इधर दिल्ली में, आज के नहीं है, द-, आठ साल दस साल पुराने फ्रेंड्स हैं जो कि दिल्ली में रहते हैं, कॉलेज नॉर्थ कैंपस में रहते हैं। और मैंने उन लोगों के साथ बैठ के देखा है कि बहुत बारी क्या-क्या होता है उन लोगों के साथ। और मैं being a Delhite, being a from belonging to the family I belong to, मेरे सोर्सेज रिसोर्सेज, शायद मुझे एक दो बार याद हो कि मेरा झगड़ा भी हो गया हो अपने ही नॉर्थ दिल्ली के लोगों से कि यू नो इन्हीं मैटर्स को लेके। तब हम लोग जवान थे, यंग थे, यंग एज में तब खून हमारा गर्म था, तो हम लोग सीधा पेलम पिलाई पे आ जाते थे। तो इसलिए हो जाता था कि इस तरह की languages should be you know.
तो जो भी ये मुद्दा था ना, इसको अब यहीं पे ख़त्म करते हैं। और उन दोनों ने माफ़ी मांग ली है तो उन दोनों को माफ़ कर देना। मगर मैं एक और बात बोलना चाहता हूँ कि आगे से ऐसा कोई भी करने का सोचे ना तो दस बार सोच लेना, क्योंकि paras official लड़के का तुम्हें पता ही होगा, उसने बिना कुछ सोचे समझे इससे भी ज़्यादा बोला था, तो अभी वो जेल की सलाखों में सरसों का तेल रगड़ रहा है। और भुगत कौन रही है? उसकी मम्मी। बताओ, उस साल के चार लाख से ऊपर सब्सक्राइबर्स हैं, छः। तो बस यार आज की वीडियो यहीं तक थी। जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, ऑल नोटिफिकेशन पे करके। वीडियो अगर सही लगी हो तो लाइक कर देना, अपना एक कमेंट कर देना, कुछ भी ओपिनियन देना हो तो शेयर कर देना। और अगली वीडियो में जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए बाय, सी यू, सायोनारा।